It's time!
Sean Strickland बहुत बड़ बोले हैं, यानी कि वो अपने बयान देने के बाद काफी विवादों में आ जाते हैं। ऐसा एक बार फिर से उन्होंने हंगामा कर दिया है, क्योंकि उन्होंने alex pereira और israel adesanya की जो फाइट होने वाली है UFC 281 में, उसके बारे में अपना बयान दिया है और बयान भी काफी मजेदार है, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, UFC 281 में ना ये मेन इवेंट जो होगी ये ऐसे दो फाइटर के बीच में होगी जिनके बीच में हिस्ट्री रह चुकी है, यानी कि पास्ट के अंदर israel adesanya को दो बार हरा चुका है alex pereira, पहली बार डिसीजन से और दूसरी बार नॉकआउट से। और ये काम किया था उसने किक बॉक्सिंग फाइट के अंदर, ग्लोरी किक बॉक्सिंग में। अब जब ग्लोरी किक बॉक्सिंग में दो बार Adesanya को हरा चुका है परेरा, तो क्या अब तीसरी बार यानी कि MMA में पहली बार जब फाइट होगी दोनों की, तो क्या israel adesanya को 185 के अपने टाइटलशिप से हाथ धोना पड़ेगा? क्या हम न्यू चैंपियन देखेंगे मिडिल वेट के अंदर UFC में, UFC 281 के मेन इवेंट में? इसी के बारे में पूछा गया शॉन स्ट्रिकलैंड से। तो उससे पहले मैं आपको बताऊं कि इन्होंने क्या धमाका फोड़ा है। आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, आप लोग जो वीडियो देखते हैं प्लीज सब्सक्राइब करें, आप लोग हौसला बढ़ाएं मेरा, लाइक करें वीडियोस को और अपने कमेंट जरूर दें। शॉन स्ट्रिकलैंड ने कहा कि israel adesanya जीतेगा। अब देखिए, जीतने के लिए तो इसने israel adesanya को पिक कर लिया, लेकिन कहते हैं ना कि भिगो भिगो कर चप्पल मारना, ये ऐसा काम करते हैं। इसने कहा कि israel adesanya जीत जाएगा। फिर से पूछा गया क्यों जीता, क्यों जीतेगा, तो यहां पर उन्होंने कहा कि alex pereira के लेफ्ट हैंड के डर से वो कुत्ते की तरह पूरे रिंग में घूमता रहेगा। israel adesanya का जो फाइटिंग स्टाइल है वो बहुत बोरिंग है, वो बस काउंटर स्ट्राइकिंग, स्ट्राइकिंग करता है, और वो भी उन मौकों पर जब उसे लगता है कि बस मैं जैसे तैसे करके राउंड जीत जाऊं। तो जब alex pereira के साथ फाइट होगी तो israel adesanya एक ही काम करेगा, इस कोने से लेकर उस कोने में, उस कोने से लेकर उस कोने में, यानी कि ऑक्टागन के सभी कोने माप देगा israel adesanya. ये शॉन स्ट्रिकलैंड ने कहा है। और शॉन स्ट्रिकलैंड ने यह भी कहा है कि जो बॉडी टाइप है israel adesanya का वो भी अजीब सा है, यानी कि वो इतनी बड़ी रीच रख के और अपनी बॉडी के हिसाब से वो मूवमेंट इस हिसाब से करते हैं कि israel adesanya को पकड़ पाना काफी मुश्किल होता है। तो इस तरीके से जैसे उनका बोरिंग स्टाइल है वही यूज करते हुए israel adesanya alex pereira को हरा देगा डिसीजन लेकर। ये कहा किसने? ये कहा शॉन स्ट्रिकलैंड ने। शॉन स्ट्रिकलैंड को नॉकआउट किया था alex pereira ने पहले ही राउंड में, बहुत तगड़ी विन थी वो वाली, अगर आपने देखी हो तो। यहां पर शॉन स्ट्रिकलैंड ने अपना विनर चूज कर लिया है, लेकिन बेइज्जती करने में फिर भी कोई कमी नहीं छोड़ी israel adesanya की, कुत्ते की तरह पूरी रिंग में बचता फिरेगा। अब देखिए, israel adesanya की जो क्रिटिसिज्म हो रहा है, हर फाइटर जो आज के टाइम पर उन्हें क्रिटिसाइज कर रहा है उसके पीछे एक ही रीजन है कि लेटली वो अपनी फाइट्स को फिनिश नहीं करते, वो डिसीजन तक लेकर जाते हैं। जैसे कि आपने दूसरे चैंपियंस को देखा है, israel adesanya के फाइटिंग स्टाइल में वो बात दिखती नहीं कि फाइट को फिनिश करना है। हाँ, काउंटर स्ट्राइकिंग है उनकी, उन्होंने अपने करियर में शुरुआत में बहुत फिनिशिंग की है, लेकिन यहां पर लेटली उनकी तीन चार फाइट ऐसी हो गई है कि भाई लोग ये देखना चाहते हैं कि क्या वो स्ट्राइकिंग करेंगे भी या फिर बचते फिरेंगे। और दूसरी तरफ alex pereira जो है वो फाइट को फिनिश करता है। alex pereira का जो लेफ्ट हैंड है, यानी कि जो उनकी बॉक्सिंग है वो काफी स्ट्रांग है, उनकी किक बॉक्सिंग बहुत जबरदस्त है, लेकिन जो लेफ्ट हैंड है उनका उसके अंदर बहुत ज्यादा पावर है। अगर वो एक बार कनेक्ट हो जाता है तो लोग दूसरे ऑर्बिट में पहुंच जाते हैं, नॉकआउट हो जाते हैं, जैसा कि शॉन स्ट्रिकलैंड के साथ भी हुआ था। तो यहां पर हमें देखना यह है कि UFC 281 में आखिरकार बाजी कौन मारेगा। क्या हमें still middle weight champion Israel Adesanya देखने को मिलेंगे विनर, या हमें न्यू चैंपियन देखने को मिलेगा alex pereira के रूप में? आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। कहते हैं ना कि जनता की आवाज नकारे खुदा, यानी कि आप लोग जो बोलते हैं, जो जनता सोचती है मैक्सिमम, ज्यादातर वही चीजें जो है ठीक होने की संभावना होती है। तो अपने नीचे जो है कमेंट जरूर करें कि आपको जीतता हुआ कौन दिखाई दे रहा है, और क्या आप शॉन स्ट्रिकलैंड के इस कमेंट से सहमत हैं, एग्री करते हैं कि भाई वो घूमता रहेगा चारों कोनों में, अपने आप को टच नहीं होने देगा, फिनिश के लिए नहीं जाएगा israel adesanya. जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं और इस फाइट का इन डेप्थ एनालिसिस लेकर मैं आपके सामने हाजिर होऊंगा काफी जल्दी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो यार।